दोस्तों, कहानी सुनाने से पहले एक छोट इसी रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरे दुआरा कही गई कहानियां अच्छी लगती हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, धन्यवाद. लीजे सुनते हैं कहानी, कहानी का नाम है अन्तिम प्यार, लेखक का नाम है रविंदनाथ टिगोर. आर्ट स्कूल के प्रोफेसर मनमोहन बाबू घर बैठे मित्रों के साथ मनोरंजन कर रहे थे, ठीक उसी समय योगेश बाबू ने कमरे में परवेश किया. योगेश बाबू अच्छे चितरकार थे, उन्होंने अभी थोड़े समय पूर्वी स्कूल छोड़ा था. उन्हें देखकर एक वैक्ती ने कहा, योगेश बाबू, नरेंदर क्या कहता है, आपने सुना कुछ? योगेश बाबू ने आराम कुर्सी पर बैठ कर, पहले तो एक लंबी सांस ली, पस्चात बोले, क्या कहता है? नरेंदर कहता है, बंग प्रांत में उसकी कोटी का कोई भी चितरकार इस समय नहीं है. ठीक है, अभी कल का छोकरा है ना, हम लोग तो जैसे आज तक यहां खास छिलते थे. जुझला कर योगेश बाबू ने कहा, जो लड़का बाते कर रहा था, उसने कहा, केवल यहीं नहीं, नरेंदर बाबू, आपको सम्मान के दृष्टी से भी नहीं देखते. योगेश बाबू ने उपेक्षा के भाव से कहा, क्यूं, क्या कोई अपराद हुआ है? वह कहता है, आप आदर्श का ध्यान रख के चितर नहीं बनाते. तो किस दिष्टी कोन से बनाता हूं? दिष्टी कोन, रुपे के लिए. योगेश ने एक आँख बन करके, कहा, वेर्थ. फिर आवेश में कान के पास से अपने अस्त वेस्त बालों को ठीक करकर, बहुत देर तक मौन बैठा रहा. चीन का जो सबसे बड़ा चितरकार हुआ है, उसके बाल भी बहुत बड़े थे. यही कारण था कि योगेश ने भी स्वभाव विरुद सिर पर लंबे-लंबे बाल रखे थे. ये बाल उनके मुख पर बिलकुल नहीं भाते थे, क्योंकि बच्वन में एक बाल चेचक के आकर्मन से उनके प्रान तो बच गये थे, किन्तु मुख बहुत कुरूप हो गया था. एक तो सियाम वर्ण, दूसरे चेचक के दाग. चेहरा देखकर सहसा यही जान पड़ता था, मानो किसी ने बंदूग में छर्रे भर कर लिब-लिबी दाब दी हो. कमरे में जो लड़के बैठे थे, युगेश बाबू को क्रोधित देखकर, उसके सामने ही मुख बन करके हस रहे थे. सहसा वो हसी युगेश बाबू ने भी देख ली. क्रोधित स्वर में बोले, तुम लोग क्यों हस रहे हो? एक लड़के ने चाटु कारिता से जल्दी-जल्दी कहा, नहीं महाशाय, आपको क्रोध आए और हम हसे, यह भला कभी संभव हो सकता है? मैं समझ गया, अब अधिक चातुरे की अवशकता नहीं, क्या तुम लोग यह कहना चाहते हो, कि अब तक तुम सब दाथ निकाल कर रो रहे थे? मैं ऐसा मूर्ख तो नहीं, यह कहकर उन्होंने आखे बंद कर ली, लड़कों ने किसी प्रकार हसी रोक कर, कहा, चलिए, यों तो यों ही सही, हम हसते ही थे, और रोते भी क्यूं? पर हम नरेंदर के पागलपन को सोच कर हसते हैं, ओ, वो देखो, मास्टर साब के साथ नरेंदर भी आ रहा है, मास्टर साब के साथ साथ नरेंदर भी कमरे में आ गया, योगेश ने एक बार नरेंदर की और, वक्र दिश्ट्री से देख कर, मनमोहन बाबू से कहा, महाशे, नरेंदर मेरे विशे में क्या कहता है मनमहों बाबू जानते थे कि उन दोनों की गलती है दो पाशान जब परस पर टकराते हैं तो अगनी तो उत्पन होती ही है अतहव वहाबात को संभालते हुए मुस्कुराते से बोले योगेश बाबू, नरेंदर क्या कहता है नरेंदर कहता है कि मैं रुपे के दृष्टी कोन से चितर बनाता हूँ मेरा कोई आदर्श नहीं मनमहों बाबू ने पूछा क्यों नरेंदर, नरेंदर जो अब तक मौन खड़ा था आप किसी प्रकार आगे आकर बोला, हाँ कहता हूँ मेरी यही सम्मत्ती है योगेश बाबू ने मौ बना कर कहा, आए बड़े सम्मत्ती देने वाले छोटे मौ बड़ी बात, अभी कल का छोकरा और इतनी बड़ी बड़ी बाते मनमोहन बाबू ने कहा योगेश बाबू जाने दीजिए नरेंद्र अभी बच्चा है और बात भी तो साधारन है इस पर वाद विवाद की क्या आवेश रकता है योगेश बाबू उसी तरह आवेश में बोले, बच्चा नरेंद्र बच्चा है जिसके मुपर इतनी बड़ी-बड़ी मूचे हो, वहाँ यदि बच्चा है, तो बूढ़ा क्या होगा मनमोहन बाबू बोले आप क्या कहते हैं एक विध्यारती ने कहा महाशे, अभी जरा देर पहले तो आपने उसे कलका छोकरा बताया था योगेश बाबू का मुख क्रोद से लाल हो गया बोले, कब कहा था अभी इससे जरा देर पहले जूट, बिल्कुल जूट जिसकी इतनी बड़ी-बड़ी मूचे है उसे चोकरा कहूं संभव है क्या क्या तुम लोग यह कहना चाहते हो कि मैं बिल्कुल मूर्ख हूँ सब लड़के एक स्वर्व में बोले नहीं महाशे ऐसी बात तो हम भूल कर भी अपनी जीव में नहीं ला सकते मनमोन बाबू किसी प्रकार हसी को रोकते हुए बोले चुप चुप गोलवान ना करो योगेश बाबू ने कहा हा नरेंद्र तुम यह कहते हो कि बंग प्रांत में तुम्हारी टकर का कोई चितरकार नहीं है नरेंद्र ने कहा आपने कैसे जाना नरेंद्र ने कहा आपने कैसे जाना तुम्हारे मित्रों ने कहा मैं यह नहीं कहता तब भी इतना आवेश्य कहूंगा कि मेरी तरह हिदर रक्ठ पीकर बंगाल में कोई चितर नहीं बनाता इसका प्रमाण नरेंदर ने आवेश्मे स्वर में कहा प्रमाण की क्या आवेश्यक्ता है मेरा अपना यही विचार है तुमारा विचार असत्य है नरेंद्र बहुत कम बोलने वाला व्यक्ति था, इसलिए उसने कोई उत्तर नहीं दिया मनमहन बाबु ने इस अप्रिय वर्तलाप को बंद करने के लिए कहा नरेंद्र इस बार प्रदशन के लिए तुम चितर बनाओगे ना नरेंद्र ने कहा विचार तो है, देखूंगा तुम्हारा चितर कैसा बनता है नरेंद्र ने श्रधा भाव से उनकी पक धूली को लेकर कहा जिसके गुरु आप है, उसे क्या चिंता, देखना सर्वतुम रहेगा योगेश बाबु ने कहा, राम से पहले रामायन, पहले चितर बनाओ, फिर कहना नरेंद्र ने मूँ फेर कर योगेश बाबु की ओर देखा, कहा कुछ भी नहीं किन्तु मौन भाव और अपेक्षा ने बातों से कई अधिक योगेश के हिर्दे को ठेस पहुंचाई मनमोहन बाबु ने योगेश बाबु से कहा, चाहे आप कुछ भी कहें, मगर नरेंद्र को अपनी आत्मिक शक्ती पर बहुत विश्वास है मैं ध्रड निष्टे से कहता हूँ कि यहाँ भविश्य में एक बड़ा चितरकार होगा नरेंद्र धीरे धीरे कमरे से बाहर चला गया एक विर्द्यारती ने कहा, परफेसर चाहाग नरेंद्र में किसी सीमा तक विश्वता की जलक दिखाई देती है मनमोहन बाबु ने कहा, हाँ मैं भी मानता हूँ जो व्यक्ति अपने घाव अच्छी तरह प्रकट करने में सफल हो जाता है उसे सर्व साधारन किसी सीमा तक विश्वत समझते है चितर में विशेश प्रकार का आकरशन तथा मोहकता उर्पन करने की उसमें आसाधारन योगता है तुम्हें मालुम है नरेंदर ने एक बार क्या किया था मैंने देखा कि नरेंदर के बाएं हाथ की उंगली से खून का वारा छूट रहा था और वहाँ बिना किसी कश्ट के बैठा चितर बना रहा है मैं तो उसे देखकर चकित रह गया मेरे मालुम करने पर उसने उत्तर दिया कि उंगली काट कर देख रहा हूं कि खून का वास्तविक रंग क्या है अजीव व्यक्ति है तुम लोग इसे विश्चिप्ता कह सकते हो किन्तु इसी विश्चिप्ता के ही कारण वह एक दिन अमर कलाकार कहलाएगा योगेश बावो आँख बंद करके सोचने लगे जैसे गुरू वैसे चेले दोनों ही पागल है नरेंद सोचते सोचते मकान की ओर चला मार्ग में भीर भार थी कितनी ही गाड़ियां चली जा रही थी किन्तु इन बातों की ओर उसका ध्यान ही नहीं था उसे क्या चिंता थी सं प्रूम्भव इसका भी उसे पता ना था इस थोड़े समय में वह इतना सुप्रसिद और इतना सर्वप्रिय हो गया था कि उसके इशालों मित्रों को अच्छा ना लगा इन ही इशालों मित्रों में योगेश बावू भी थे नरेंद्र में एक विशेष योग्यता थी और तुलिका में एक असाधारन शक्ती है योगेश बाबु इसे दिली ही दिल में खूब समझते हैं परंतु उपर से उससे मानने के लिए तयार ही नहीं थे इस थोड़े समय में ही उसका इतना प्रसिद्धी प्राप्ट करने का एक विशेश कारण भी था वह यह है नरेंदर जिस चित्र को भी बनाता था अपनी सारी योगेता उसमें लगा देता था उसकी दिश्टी केवल चित्र पर रहती थी पैसे की और भूल कर भी उसका ध्यान नहीं जाता था उसकी हिर्दय की महतुकांशा थी कि चित्र बहुत ही सुन्दर हो उसमें अपने धंक की विशेश विलक्षनता हो मूले चाहे कम मिले या अधिक वह अपने विचार और भावनाओं की मधोर रूप रेखाएं अपने चित्र में देखता था जिस समय चित्रित करने बैठता था तो चारो और फैली हुई असीम प्रकृती और उसकी सारी रूप रेखाएं हिर्देपट से गुम्फित कर देता था इतना ही नहीं वह अपने अस्तित्व से भी विस्मृत हो जाता था वह उस समय पागलों की भाती दिखाई पड़ता था और अपने प्राण तक उत्सर कर देने से भी उस समय संभव उसको संकोच ना होता यह दाशा उस समय की एकागलता की होती थी वास्तव में इसी कारण से उसे यह सम्मान प्राप्थ हुआ था उसके संभाव में साधगी थी वह जो बात साधगी से कहता लोग उसे अभीमान और प्रदिशनी से लदी हुई समझते उसके सामने कोई कुछ ना कहता परंतो पीछे पीछे लोग उसकी बुराई करने से ना चूंकते थे सबके सब नरेंदर को संग्याहीन साही पाते थे वह किसी बात को कान लगा कर ना सुनता था कोई पूछता कुछ था और वो उत्तर कुछ और देता था वह सरवदा ऐसा प्रतीत होता था जैसे अभी अभी स्वपन देख रहा था और किसी ने सासा उसे जगा दिया हो उसने विवा किया और एक लड़का भी उत्तपन हुआ पत्मी बहुत ही सुन्दर थी करें यही कारण था कि लोग उसे पागल समझते थे किसी हलकी वस्तु को यदि पानी में जबर्जस्ती डुबा दो तो वह किसी प्रकार भी ना डुबेगी वरन उपर तैरती रहेगी ठीक यही दैशा उन लोग की होती हैं जो अपनी धुन के पक्के होते हैं वे सांसारिक दुख सुख में किसी प्रकार डोगना नहीं चाहते उनका हिर्दय हर समय कारे की पूर्ती में सलंगन रहता है नरेंद्र सोचते सोचते अपने मकान के सामने आख़डा हुआ उसने देखा कि द्वार के समीब उसका चार साल का बच्चा मुँ में उगली डाले किसी गहरी जिंता में खड़ा था पिता को देखते ही बच्चा दोड़ता हुआ आया और दोनों हातों से नरेंद्र को पकड़ कर बोला बाबुजी क्यों बेटा क्या हुआ बच्चे ने पिता का हाथ पकड़ लिया और खीचते वे कहा बाबुजी देखो हमने एक मेंडग मारा है जो लंगड़ा हो गया है नरेंद्र ने बच्चे को गोद में उठा कर कहा तो मैं क्या करूँ तु बड़ा पाजी है बच्चे ने कहा वह घर नहीं जा सकता लंगड़ा हो गया है न कैसे जाएगा चलो उसे गोद में उठा कर घर पहुचा दो नरेंद्र ने बच्चे को गोद में उठा लिया और हस्ते हस्ते घर में ले गया एक दिन नरेंद्र को ध्यान आया कि इस बार की प्रदरशनी में जैसे भी हो अपना एक चितर भीजना चाहिए कमरे की दिवार पर उसके हाथ के कितने ही चितर लगे हुए थे कहीं प्रकृती के दृष्ष, कहीं मनुष्य के शरीर की रूप रेखा, कहीं स्वर्ण की भाती सरसों के खेट के हरियाली, जंगल के मनमोहक दृष्ष वली और कहीं वे रास्ते जो छाया वाली विक्ष जा रही थी और सैकड़ो पाथिक दूप से व्यकुल होका चायादार विक्षों के समों में शरणाती थे, ऐसे कितने ही दृष्य थे, दूसरी और अनेकों विक्षों के चितर थे, उन सब के मनोभाव उनके मुखों से प्रकट होते थे, कोई गुस्ते में भरा हुआ, कोई चिंता की अवस्था में तो कोई प्रसंद मुख, कमरी के उत्रिय भाग में खिड़की के समीब एक अपूर्ण चितर लगा था, उसमें तार के विक्षों के समों के समीब सरवदा मौन रहने वाली छाया के आश्रे में एक सुन्दर नव युविती, नदी के नील वर्ण ज में अचल विजली सी मौन खड़ी थी, उसके होटों और मुख की रेखाओं में चितरकार ने हिर्दे की पीड़ा अंकित की थी, ऐसा प्रतीत होता था, मानो चितर बोलना चाहता है, किन्तो यौवन अभी उसके शरीर में पूरी तरह प्रस्फूटित नहीं हुआ है, इन दिनों की आशा और निराशा मिश्रित थी, परंतु आज उन चितरों की रेखाओं और रंगों ने उसे अपनी और आकरशित ना किया, उसके हिर्दे में बार बार यहीं विचार आने लगा, कि इतने दिनों में उसने केवल बच्चों सा खेल खेला है, केवल कागस के टुक बहुत उच्च थे, उच्च ही नहीं, बलकि उच्च तम होकर चील की भाती आकाश में मंडराना चाहते थे, यदि वर्शा रितु का सुहावना दिन हो, तो क्या कोई शक्ती उसे रोक सकती है, वहाँ उस समय आवेश में आकर उड़ने की उच्चुकता में आज सीमित प्यार आने लगा, भावना और लालसा की जड़ी सी लग गई, उसने निश्चे कर लिया कि इस बार ऐसा चितर बनाएगा, जिससे उसका नाम अमर हो जाएगा, वहाँ इस वास्तविक्ता को सबके दिलों में बिठा देना चाहता था, कि उसकी अनुभ्यूती बच्पन की अनुभ्यूती नहीं है, मेच पर सिर रखका नरेंदर विचारों का ताना बाना बुननी लगा, वह क्या बनाएगा, किस वैशे पर बनाएगा, हिर्दय पर आगहात होने से साधारन प्रभाव पड़ता है, भावनाओं के कितने ही पूर्ण और अपूर्ण चितर उसकी धियारे में शंक की मधूर ध्वानी ने उसको मस्च कर देने वाला गाना सुनाया, इस स्वयर लहरी से नरेंदर चौक कर उठ गया, पश्चार उसी अंधकार में वहाँ चिंतन मुद्रा में कमरे के अंदर पागलों की भाती टहलने लगा, सब व्यर्थ, महान प्रैतन करने के पश्चार भी कोई विचार ना सूजा, रात बहुत हो जा चुकी थी, आमावस्य की अंधेरी में आकाश पर लोग की भाती धुंदला प्रतीत होता था, नरेंदर कुछ खोया-खोया सा पागलों की भाती उसी ओर तकता रहा, बहार से रसोये ने द्वार खट-खटा कर क बाबुजी, चौक कर नरेंदर ने पूछा, कौन है, बाबुजी भोजन तयार है, चलिए, जुझलाते हुए नरेंदर ने कटू स्वयर्व में कहा, मुझे तंग ना करो, जाओ, मैं इस समय ना खाऊंगा, कुछ थोड़ा सा, मैं कहता हूँ, बिल्कुल नहीं, और में जिसको ख्याती प्राप्त करने का व्यसन लग गया हो, उसको चैन कहा, एक सप्था बीग गया, इस सप्था हमें नरेंदर ने घर से बाहर कदम भी ना निकाला था, घर में बैठा सोचता रहता, किसी ना किसी मंतर से तो साधना की देवी अपनी कला दिखाएगी, इससे पुर्व किसी चित्र के लिए उसे विचार प्राप्ती में देर ना लगती थी, परंतु इस बार किसी तरह भी उसे कोई बात ना सूचती थी, जो जो दिन वैतीत होते जाते, वह निराश होता जाता, केबल यही नहीं, कई बार तो उसने जुझला कर सिर के बाल नोच लिय थे, वह अपने आपको गालियां दे था, प्रित्वी पर पेट के बल पढ़ कर बच्चों की तरह रोया भी, परंतु सव्यर्थ, प्राथकाल नरेंद्र मौन बैठा था, कि मनमोहन बाबू के द्वारपाल ने आकर उसे एक पत्र दिया, उसने उसे खोल कर देखा, प्रोफ क्टि होई है और तुमारा चितर कितना बन गया है, योगेश बाबू ने चितर चितरत कर दिया है, मैंने देखा है, सुन्दर है, परंतु मुझे तुमसे और भी अधिक अच्छे चितर की आशा है, तुमसे अधिक प्रेम मुझे और कोई नहीं, आशिर्वाद देता हूँ तुम अपने गुरू की लाज रख सको, मनमोहन पत्र पढ़कर नरेंदर और भी व्याकूल हो गया केवल एक सप्था शेश है और अभी तक उसके मस्तिष्ट में चित्र के विशे में कोई विचार नहीं आया खेद है, उसे अपने आत्म बल पर बहुत विश्वास था पर उस समय वह विश्वास भी जाता जा रहा था इसी तुछ शक्ति पर वह दस वेक्टियों में सर उठा कर फिरता था उसने सोचा था, अमर कलाकार बन जाओंगा परंतो वह रे दुर्भागे अपनी आयोगिता पर नरेंद्र की आँखों में आसु भराए रोगी की रात जैसे आँखों में निकल जाती है उसी तरह वह रात वैसे ही समाप्त हो गई नरेंद्र को इसका तनिक भी पता ना हुआ उधर वह कई दिनों से चितरशाला में ही सोया करता था नरेंद्र के मुख पर जागरन के चिन थे उसकी पत्नी दोड़ी दोड़ी आई और शिगरता से उसका हाथ पकड़ कर बोली अजी बच्ची को क्या हो गया है आकर देखो तो नरेंद्र ने पूछा क्या हुआ है पत्नी लीला हाफते हुए बोली शायद है जा इस प्रकार खड़े ना रहो बच्चा बिल्कुल अचेत पड़ा है बहुत ही अन्मने मन से नरेंद्र शैन कक्ष में प्रविष्ट हुआ बच्चा बिस्तर से लगा पड़ा था पलंके चारो और उस बहानक रोग के चिन दिश्टी गोचर हो रहे थे लाल रंग दो घड़ी में पीला हो गया था सहसा देखने से यही ग्यात होता था जैसे बच्चा जीवित ही नहीं केवल उसके वक्ष के समीब कोई वस्तर धगधग कर रही है और इस क्रिया से ही जीवन के कुछ जिन दिश्टी कोचर हो रहे हैं वहाँ बच्चे के सिर्हाने सिर्ज जुखा कर खड़ा हो गया लीला ने कहा इस तरह खड़े न रहो जाओ डॉक्टर को बुला लाओ मा की आवास सुनकर बच्चे ने आँखे खोली और बोला मा ओ मा मेरे लाल मेरी पूंजी क्या कह रहा है कहते कहते लीला ने दोनों हाटें से बच्चे को अपनी गोज से लिपटा लिया मा के वक्ष पर सर रखकर बच्चा फिर पड़ा रहा नरेंद्र के नेत्र सजल हो गए थे वह बच्चे की ओर देखता रहा लीला ने उपाल में स्वर में कहा अभी तक डॉक्टर को नहीं बुला लाएं नरेंद्र ने दबी आवास में कहा डॉक्टर पती की आवास का असंभाविक स्वर सुनकर लीला ने चकित होकर कहा कुछ नहीं जाओ डॉक्टर को बुला लाओ अभी जाता हूँ नरेंद्र घर से बहार निकला घर का द्वार बंद हुआ लीला ने आश्चर चकित होकर सुना कि उसके पती ने बहार से द्वार की जंदीर खीच ली और वा सोच रही थी या क्या हुआ नरेंद्र चितरशाला में प्रविष्ट होकर एक कुर्सी पर बैठ गया दोनों हातों से मुह ठाप कर सोचने लगा उसकी दशा देखकर ऐसा लगता था कि वह किसी तीर्व आत्मिक पीड़ा से पीड़ित है चारो और गहरे सुनेपन का राज था केवल दिवार लगी हुई घड़ी कभी ना धड़कने वाले गती से टिक टिक कर रही थी और नरेंदर के सीने के अंदर उसका हिर्दय मानों उसे उत्तर दे रहा था और कह रहा था धग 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 संभव उसके भ्यानक संकल्पों से परिचित होकर घड़ी और उसका हिर्दय परस पर काना फुसी कर रहे थे सहसा नरेंदर उट खड़ा हुआ संग्याहीन अवेस्टा में कहने लगा क्या करूँ ऐसा आदर्शे फिर ना मिलेगा परंतु वह तो मेरा पुत्र है वह कहते कहते रुक गया मौन होकर सोचने लगा सहसा मकान के अंदर से संसनाते हुए बाण की भाती हाए की हिर्दे भेदक आवाज उसके कानों पे पहुची मिरा लाल तू कहां गया जिस प्रकार चला तूट जाने से कमान सीधी हो जाती है चिंता और व्याकुल से नरेंद ठीक उसी तरह सीधा ख़़ा हो गया उसके मुक पर लाली का चिन भी ना था फिर कान लगाकर उसने आवाज सुनी वह समझ गया बच्चा चल बसा मन ही मन बोला भगवान तुम साक्षी हो मेरा कोई अपराद नहीं इसके बाद वह अपने सिर के बालों को मुठी में लेकर सोचने लगा जैसे कुछ समय पश्चात ही मनुष्य निद्रा से चौक कर उठा हो उसी प्रकार चौक कर जल्दी जल्दी मेच पर कागज से तुलिका और रंग आदी लेकर वह कमरे से बहा निकल गया शैन कक्ष के सामने एक खिड़की के समीब आकर वह अचकचा कर खड़ा हो गया कुछ सुनाई देता है क्या नहीं सब खामोश है उस खिड़की से कमरे का आंतरिक भाग दिखाई पड़ता था जहां कर भय से थर्थर कापते हुए उसने देखा तो उसके सारे शरीर में काटे से चुप गए बिस्तर उलट पुलट हो रहा था पुत्र से रिक्त गोद किये मा वहीं पड़ी तड़प रही थी और इसके अतरिक्त मा कमरे में पृत्वी पर लोटते हुए बच्चे के मिर्त शरीर को दोनों हातों से वक्ष स्थल के साथ चिपटाए बाल बिखराए नेतर विस्त फारिद किये बच्चे के निर्जीव होटों को बार बार चुम रही थी नरेंदर की दोनों आखों में किसी ने सलाखे चुबा दी हो उसने होट चभा कर कठिनता से स्वयम को संभाला और इसके साथ ही कागस पर पहली रेखा खींची उसके सामने कमरे के अंदर वही भ्यानक दिर्ष्टी उपस्तित थी संभाफसंसार के किसी अन्य चितरकार ने ऐसा दृष्टी समुख रहकर तुलिका ना उठाई होगी देखने में नरेंदर के शरीर में कोई गती ना थी परन्तु उसके हिदे में इतनी वेदना थी उसे कौन समझ सकता था वह तो पिता था नरेंदर जल्दी जल्दी चितर बनाने लगा जीवन भर चितर बनाने में इतनी जल्दी उसने कभी ना की थी उसकी उंगलियां किसी अग्यास शक्ती से अपुरु शक्ती प्राप्त कर चुकी थी रूप रेखा बनाते हुए उसने सुना बेटा ओ बेटा बात तो कर बात तो कर जरा एक बार तुम देख लो नरेंदर ने असफुट स्वर्व में कहा उफ ये असहनिय है और उसके हाथ से तुलिका छुट कर पिर्थवी पर गिर पड़ी किन्तु उसी समय तुलिका उठा कर वह पुन चितर बनाने लगा रह रहकर लीला का क्रदन रुदन कानों में पहुँचकर हिर्दे को छेड़ता था और रक्त की गती मंद करता था और उसके हाथ स्थिर्ख होकर उसकी तुलिका की गती को रोक देते थे इसी प्रकार पल पल पीथने लगे मुखे दुआर से अंदर आने के लिए नौकरों ने शोर मचाना शुरू कर दिया था परन्तु नरेंद्र मानो इस समय विश्व और विश्व यापी कोला हल से बाहर हो रहा था वह कुछ भी ना सुन सकता था इस समय वह एक बार कमरे की ओर देखता और एक बार चितर की ओर बस रंग में तुलिका डुबोता और फिर कागस पर चला देता वह तो पिता था परन्तु कमरे के अंदर पत्नी के हिर्दे से लिप्टे हुए मिरत बच्चे की याद भी वह धीरे धीरे भुलाता जा रहा था सहसल लीला ने उसे देख लिया दोड़ती हुए खिड़गी के समीब आकर दुखित स्वर में बोली क्या डॉक्टर को बुला लाया जरा एक बार आकर देख तो लो मेरा लाल जीवित है या नहीं क्या हुआ है इसे चित्र बना रहे हो चौक कर नरेंदर ने लीला के और देखा वह लड़खडा कर गिर गई बाहर से दौर खटखटाने और बार बार चलाने पर भी जब कपाट ना खुला तो रस्वया और नौकर दोनों डर गए वह अपना काम समाप्ट करके प्राय संधियास घर चले जाया करते थे और प्राथकाल काम करने आया करते थे प्रती दिन लीला या नरेंदर तोनों में से कोई न कोई दौर खोल देता था आज चलाने और खटखटाने पर भी दौर ना खुला लीला की कृदन धुएनी भी कानों में आ रही थी उन लोगों ने महले के कुछ व्यक्तियों को बुलाया अंत में सबने सला करके द्वार तोड डाला सब आशरे चकित होकर मकान में गुसे जीने से चड़कर देखा कि दिवार का सहारा लिए दोनों हाथ जांगाओं पर रखे नरेंदर सिर नीचा किये बैठा हुआ है उनके पैरों की आहट से नरेंदर ने चौक कर मुँ उठाया उसके नेतर रक्त की भाती लाल थे थोड़ी देर पश्टाज वह ठाका मार के हसने लगा और सामने लगे चितर की ओर उंगली दिखा कर बोला डॉक्टर डॉक्टर मैं अमर हो गया दिन बीते गए परदशनी आरंभ हो गई परदशनी में देखने की कितनी ही वस्ट में थी परंतु दर्शक एक ही चितर पर जुके पड़ते थे चितर छोटा सा था और अधूरा भी नाम था अंतिम प्यार चितर में चितरित किया था एक माँ बच्चे का मिर्थ शरीर हिर्दे से लगाए अपने दिल के टुकडे के चंदा से मुखो बार बार चूम रही है शोक और चिंता में डूबी हुई मा के मुख नेत्र और शरीर में चितरकार की तुलिका ने ऐसा शुष्म और दर्दनाक चितरित किया था जो देखता उसकी आँखों से आँसों निकल पड़ते चितर की रेखाओं में इतनी अधिक शुष्मता से दर्द भरा था यहाँ बात किसी के ध्यान में भी ना आई थी इस दर्षक सम्हों में कितने ही चितरकार थे उन में से एक ने कहा देखिए योगेश बाबू आप क्या कहते हैं योगेश बाबू उस समय मौन धारन किये चितर की ओर देख रहे थे सहसा प्रसुन होकर एक आँख बन करके बोले यदि मुझे पहले से ही ग्याद होता तो मैं भी नरिंद्र को अपना गुरू बना लेता दर्षकों ने धन्यवाद साधुवाद और वावा की जड़ी लगा दी परन्तु किसी को भी मालुम ना हुआ कि उस सज्जन पुरुष का मुले क्या है जिसने इस चित्र को चित्रित किया है किस प्रकार चित्रकार ने स्वैम को धूली में मिला कर रक्त से इस चित्र को रंगा है उसकी यह दशा किसी को भी ग्याद न हो सकी धन्यवाद